अब नहीं जाना पड़ेगा कहीं, बिग ब्लिस दस मिनट में लाएगा आपके घर दूध और दही। बिग ब्लिस, खुशियों की अपनी दुकान।
तो बात करते हैं पाम तेल को लेकर। इंडोनेशिया ने पाम तेल का निर्यात बंद कर भारतीय उपभोक्ताओं की परेशानी बढ़ा दी है। ये खाद्य तेल महंगा हो गया है, लेकिन अब भारत ने गेहूं के निर्यात पर प्रतिबंध लगाकर इंडोनेशिया को दबाव में आने पर मजबूर कर दिया है। इंडोनेशिया भारत से गेहूं का प्रमुख खरीदार है। Oil India edible oil traders federation के राष्ट्रीय अध्यक्ष शंकर ठक्कर का कहना है कि अगर इंडोनेशिया सरकार तुरंत प्रतिबंध नहीं हटाती है तो भारत को भारत सरकार को इंडोनेशिया को निर्यात होने वाली चीनी और अन्य आवश्यक वस्तु के निर्यात पर भी प्रतिबंध लगा देना चाहिए, जिससे इंडोनेशिया की जो नाक है वो दब जाए और वो झुक जाए। लेकिन मुंह लेकिन बता दें भारत के इस फैसले से इंडोनेशिया कुछ ही दिनों में पाम oil के निर्यात पर लगी रोक को हटाने पर मजबूर भी हो सकता है। अगर ऐसा होता है तो भारत के साथ साथ चीन और पाकिस्तान को भी राहत मिलेगी। वहीं ठक्कर का कहना है कि इंडोनेशिया की अपनी परिस्थितियां भी उसे ताड़ के तेल के निर्यात पर प्रतिबंध हटाने के लिए मजबूर कर सकती है। उसने कहा, खाद्य तेल की घरेलू कीमतों को कम करने के उद्देश्य से निर्यात पर प्रतिबंध लगा दिया था, लेकिन अभी तक इसमें उसे सफलता मिलती नहीं दिख रही है। इंडोनेशियाई सरकार खाद्य तेल की कीमत को चौदह हजार इंडोनेशियाई यानी कि लगभग चौहत्तर दशमलव पाँच शून्य प्रति लीटर तक लाने के अपने लक्ष्य को प्राप्त करने में असमर्थ रही है। वहीं इंडोनेशिया पाम तेल का सबसे बड़ा उत्पादक और निर्यातक है। वहीं बता दें अट्ठाईस अप्रैल को लागू हुए इंडोनेशिया के प्रतिबंध ने भारत, चीन और पाकिस्तान जैसे कुछ आयात देशों को परेशान कर दिया है, जिन्होंने पिछले सप्ताह विश्व बाजार संगठन में इस मुद्दे मुद्दे को भी उठाया था। वहीं पाम तेल के निर्यात पर प्रतिबंध के परिणाम स्वरूप इंडोनेशिया में अराजकता फैल गई है। वहीं घरेलू कीमतें सत्रह हजार रुपए प्रति लीटर है, जबकि ये रियायू या सुमात्रा और कालीमंत जैसे बड़े राज्यों में इनकी जो कीमत है वो तेईस हजार रुपए है, जिससे पता चलता है कि इंडोनेशिया सरकार का लक्ष्य अभी तक हासिल नहीं हुआ है। ऊपर से उनमें किसान भी इनसे परेशान हैं। वहीं इंडोनेशिया सरकार ने अट्ठाईस अप्रैल को जारी अपने आदेश में कहा कि ताड़ के तेल का प्रतिबंध हटाने से पहले खाना पकाने के तेल की कीमतों में चौदह हजार रुपए की गिरावट आएगी, जिसके परिणाम स्वरूप कई खाद्य तेल उत्पादक कंपनियां पाम फ्रेश फ्रूट बंच खरीद रही हैं। वहीं बता दें किसानों ने एफ एफ बी आई की कटाई भी बंद कर दी है, वहीं जिससे लगभग जो दहशत है वो दिखने लगी है। कच्चा पाम तेल भंडारण में भी ये दिख रहा है। वहीं कच्चे पाम तेल का उत्पादन करने के लिए एफ बी आई को कुचलने वाली फैक्ट्रियों ने उत्पादन धीमा कर दिया है। अब एफ बी आई भी स्वीकार नहीं करते हैं। वहीं दूसरी ओर तेल को स्टोर करने के लिए आवश्यक टैंकों की कमी और कच्चे तेल को परिष्कृत करने के लिए रिफाइनरियों की कमी के कारण इंडोनेशिया को कुछ दिनों में निर्यात बंद करने के मजबूर होना पड़ सकता है। वहीं संगठन के महासचिव तरुण जैन ने कहा कि मलेशिया ने पिछले सप्ताह निर्यात कर में पचास प्रतिशत की कटौती की थी। इस घोषणा के साथ इंडोनेशिया ने अपने निर्यात बाजारों को खाने का वास्तविक खतरा है। वहीं भारत, चीन और पाकिस्तान मलेशिया के निर्यात कर में कटौती का फायदा उठाएंगे और तीनों बाजार में मलेशियाई पाम तेल की हिस्सेदारी बढ़ाएंगे। वहीं इंडोनेशियाई प्रतिबंधों के मद्देनजर भारत और अन्य आयातक देश मलेशिया की ओर रुख कर रहे हैं। निर्यात कर में कमी ने मलेशियाई निर्यात संभावनाओं को और बढ़ावा दिया है। वहीं दूसरी ओर रूस यूक्रेन संघर्ष के कारण सूरजमुखी के तेल में कमी को देखते हुए यूरोप द्वारा अधिक पाम तेल खरीदने की उम्मीद है। इंडोनेशिया में पाम तेल पर प्रतिबंध और सूरजमुखी के तेल की आपूर्ति में कमी के कारण सोयाबीन तेल में तेजी आई है। तो ये थी बात पाम तेल की। तो बता दें कि भारतीय व्यापारियों ने केंद्र सरकार से गेहूं के बाद अब इंडोनेशिया को export होने वाली चीनी और अन्य आवश्यक वस्तुओं के export पर भी पाबंदी लगाने की मांग की है, ताकि इंडोनेशिया नाक दबाने पर मुंह खोलने वाली स्थिति ना आ जाए। तो आज की बड़ी खबरों में बस इतना ही, लेकिन और बड़ी अपडेट्स के लिए आप बने रहिए मार्केट टाइम्स टीवी के साथ। मुझे दीजिए इजाजत, नमस्कार।